हेलो स्टूडेंट्स तो स्टूडेंट्स आज हम आपका क्लास 12 मैथमेटिक्स में जो मारी एक्सरसाइज 2.2 चल रही है इन्वेट्स ट्रिगोनमेट्रिक फंक्शन की उसके लास्ट टिम कोईसे नंबर 13 तक हमने देखा था आज स्टार्ट कर रहे हैं क्वेसे नंबर 14 से चल यह ठीक है स्टूडेंट्स यह मेरा एक्ट्रिफ इंट्रदक्शन प्रणव पंडे मेरे नाम है अभी तक मोर्दन 590 प्लस वीडियो लेक्ट्र सी यूट्यूब पर मैंने डाल दिये अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए होता है क्लास 11 क्लास 12 से रिलेटर्टर्ट तो physics, chemistry, mathematics का कोई भी तो आप उसकी यह जो वीडियो मैंने दिये का है कि description box में जाएए वहाँ पर link है playlist के और वहाँ आपको वीडियो मिलती है students हमारा जो very first question है उसे देखते हैं लिखावा है if sine inverse of 1 by 5 plus cos inverse of x is equal to 1 and find the value of x यह question students बहुत important भी है ठीक ना examination point of view पर है तफ नहीं है important बूला मैंने तफ नहीं का मैंने ठीक ना चलिए देखते हैं इससे करना कि ऐसा students देखेगा देर खाया है आपको कि sine of यह दिया हुआ है students मैं क्या इससे ऐसा बोल सकता हूँ देखेगा students क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ कि sine inverse 1 by 5 plus cos inverse of x यह तो दिया हुआ है मुझे लेकिन इसके आगे sine है न मैं sine को अगर उस तरफ लिया लो तो मैं क्या इससे ऐसा कह सकता हूँ कि sine of inverse 1 ऐसा कह सकते है न फिर students हम इसे ऐसा कर सकते हैं कि sine inverse 1 by 5 plus cos inverse x is equal to sine inverse 1 के place पे students मैं ऐसा लिख सकता हूँ sine pi by 2 आप समझते हैं हम ऐसी setting क्यों कर रहे हैं क्योंकि value d ही ऐसी रहती है sine inverse 1 की value कोई कहेगा आप सीधे pi by 2 कह सकते हो क्योंकि आपको पता है आप 1 को ऐसे लिख हो गया इसे ऐसे cancel कर तो students इसे अगर हमने आगे solve करना कैसे करेंगे हम देखेंगे कि यह चीज तो ऐसे cancel हो गई तो बचा क्या बचा यह sine inverse 1 by 5 plus देखिए मैं ना इसे ऐसा करता हूँ यहां से लिखना start करता हूँ हम देखिए sine inverse 1 by 5 plus cos inverse x is equal to pi by 2 निकल के आया ठीक है अब students यहां से आगे हमें solve करना है हमें actually x की value बतानी थी ठीक है अब आपको देखकर वैसे समझ में आ जाना चाहिए otherwise आपको मैं दिखाता हूँ कि आप यहां आई आई है आपने देखा हूए ना एक formula मैंने आपसे last time भी discuss किया था यह वाला formula यह आप देख पा है क्या लिखा हूए sin inverse x plus cos inverse x is equal to pi by 2 आपकी summary में भी NCRT मैं कोशिस करूँगा इसे एक बार इसकी proving भी दे दूँँ आपको अलग से लेकिन वह अब भी नहीं जो आगे आने वाले just question है उसके बाद जो I think 15 से question स्टार्ट हो रहे है वहां से इसके regarding में कुछ बात भी करूँगा last में आपको मैं इ सकते साइन साइन और कॉस के इंवर्स का रिलेशन यह होता है कॉस सेक का और 10 कॉट का रिलेशन होता है कि वह आपस में equal करके pi by 2 देते हैं यह याद करना भी आसान है काफी क्यूंकि आपने class 10th में भी देखा हुआ यह तो 12th का था class 10th में students आपने इस तरह से देखा हुआ ह साइन 90 मैंस थीटा कॉस थीटा कॉस थीटा कॉस 90 मैंस थीटा साइन थीटा यहनी साइन कॉस का रिलेशन होता था 10 कॉट का और सेक कॉसे का रिलेशन होता था एक्जेक्ट वही चीच सूडेंट इस class में भी होती है इन्वर्स के साथ साथ साइन कॉस का रिलेशन 10 कॉट का इंड sec, cosec का relation. अगर आपको याद में हो तो याद करना बहुत आसान है. sine और cosine. sine का पूरा नाम, cos का पूरा नाम cosine है. भाई-भाई, cosec, sec. भाई-भाई, second और cosecant. एक ही चीज है. tangent और यह है cotangent. तो जो एक दूसरे के relation के साथ है, वो ही लग रहे है. तो इस बात से students हम easily, हम पर क्या कर सकते हैं? हम इसे easily solve कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? इतनी situations हमारे साथ आ गई थी, हम इसे ऐसा बोल सकते हैं further. हम बोल सकते हैं कि यह जो चीज लिखी भी है. दिखिएगा. यह जो students आपको दिखाई दे रहा है, आप अब तुरंट समझ गए होगे, कि sine inverse x plus cos inverse x कितना होता है? pi by 2 होता है. अच्छा, मैं इसे छोटा गढ़ दिया गलती से. दिखिएगा. है ना, अगर यह x भी 1 by 5 होता, तभी possible है कि आंसर pi by 2 आए. क्योंकि आपने देखा, आपने देखा students की sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by 2. यानि दोनों arguments सेम होंगे, तब जाकर इनका result pi by 2 आता है. तो आप देखकर न, this implies करके सीधे लिख सकते हो कि x is equal to कितना? 1 by 5 from this formula. है ना, comparison from the formula. ऐसा भी कर सकते हो आप. ठीक है, तो आप समझ गए हो, x कितना होगा? 1 by 5 होगा. लेकिन कोई दूसरे language में लिखना चाता है, कोई मानलिया student किसे ऐसे लिखना चाता है, तो वो ऐसे भी कर सकता है, कि देखिए, cos inverse x is equal to pi by 2 minus sin inverse 5 by 5. 1 by 5. कोई ऐसा भी कर सकता है? है ना, अब कर वही रहे हैं, अलग कुछ नहीं कर रहे हैं, वही exact चीज कर रहे हैं, लेकिन बस representation का तरीका अलग है. आप फिर ऐसा बोलोगे, आप बोलोगे, cos inverse x is equal to, cos inverse of 1 by 5. अब कोई पूछेगा, आपने ऐसा कैसे कह दिया? तो आप क्या अगह होगे? यह आपने क्या लिखा हुआ है, students, cos inverse 1 by 5. यह ऐसे लिखा हुआ है. अब तो easily हम कह सकते हैं, this implies x is equal to कितना? 1 by 5. लेकिन 1 by 5 लिखा हुआ. कोई कहेगा कि यह ऐसा कैसे कर दिया, आपने इसको by by 2, तो आप उसे reference इस तरह से दे सकते हो. आप कहा सकते हो? कि we know that sine inverse of x plus cos inverse of x is equal to pi by 2. तो x के place पे अगर 1 by 5 हम रख दें, और cos inverse अगर मैं 1 by 5 ही कर दूँ, तो students answer will be what? Yes, pi by 2. answer pi by 2 आएगा. तो इसका आपने एक reference दिया, आपने कहा यहाँ से pi by 2 minus sine inverse 1 by 5 क्या होगा? cos inverse 1 by 5 ही तो होगा ना? आप देख लिजी, इस relation से कोई problem नहीं है, है ना? तो बस वही चीज करी करने वाले ने, और यहाँ पर आपको answer इतना मिली जा, तो students आप देख सकते हैं, इस question को, one shot में यहाँ पर आपको दिखा ही दे रहा है, ठीक है? तो यह इसका एक proper solution है, आप इसे देख लीजी, आराम से इसका screenshot note कर लीजी, जो आपको करने है, सब्सक्रीन बात, important question है, बहुत simple question है, ठीक है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं, next question की तरह, 1 by 5 उसका अंसर x का, लिखा भाए, if 10 inverse, if 10 inverse x minus 1 upon x minus 2, or x plus 1 upon x plus 2, is equal to pi by 4, then find the value of x, important question, यह important question है, mark कर लेना है, किसी भी बोट से related हो, आप mark जरूर कर लेना, question simple है, लेकिन पूछा जाता है, ठीक है, simple question है, ऐसे question बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है, क्योंकि 10 inverse का role होता है, इसमें एक formula का role होता है, आप जानते हैं न students यह formula को, 10 inverse x plus 10 inverse y का, simple formula होता है, 10 inverse of x plus y over 1 minus x of y, यह आप जानते हैं, बहुत simple formula use होता है, बार बार, इसी formula का इस्तिमाल करना है, आपको इसमें just, और कुछ नहीं करना, मैं आपको एक planning बचाता हूँ, planning यह है, कि आप जब इसे solve करोगे, तो 10 inverse में उस सब को solve करके, कुछ आएगा, कुछ आएगा ना, solve करके, आपके planning यह है, कि 10 inverse को वहाँ भेज़ दोगे, यहाँ वो question mark बचेगा, 10 of pi by 4, 1 हो जाएगा, बस फिर यहाँ पर जो भी बचावा, एक x का function बचाओगा, solve करके, बस आप quadratic, जो भी बनाओ, जो भी बनाओ, quadratic जरूरी नहीं है, x को निकाल लेंगे, यह planning है, यह क्या है, planning है, students, इस ही planning को हम execute कर रहे है, देखेए गजरा, exact वो ही चीज़ कर रहा हूँ, 10 inverse of उसका formula लगाया मैंने, कि मेरे लिए यह, a type का और यह b type का है, कहा सकते हो ना, 10 inverse a plus b, यानि, x minus 1 over x minus 2, a हो गया, plus करकर, b, b यानि, x minus 1 over x plus 2 हो गया, whole upon my students कितना करेंगे, yes, whole upon में कितना करेंगे, yes, 1 minus, यह जो चीज़ है, x minus 1 upon x minus 2, into x plus, sorry, अच्छा, यह plus है ना, x plus 1 over x plus 2, pattern थनेश लिया दा गया, चलिए देखे, अभी समझ में आरे बाद आपको, यह कोई और नहीं, यह एक तरह से दिखा दिया मैंने आपको as a reference, यह A है, यह B है, और similarly वैसे ही आप देख सकते हैं, कि यह A है, यह B है, तो आप समझ गया होंगे, 10 of A plus B, 10 inverse of A plus B, upon 1 minus A into B, यही तो formula दिखाया था, reference, just इसका आपको कुछ नहीं करना, यूस करना एक छोटा सा, और हम देखते हैं, कि इसे कैसे आगे हम बढ़ाएंगे, बहुत simple calculation, लेकिन ध्यान रखे, pi by 4 प्रूव नहीं करना, यह कभी-कभी student ऐसी गलती करते हैं, बिल्कुल नहीं करने हैं, अली बाती नहीं गलती, यह given है, तो आपने given तक लिख दिया, आपको x की value find करनी है, बस इसको solve करना, आप चाहो तो 10 inverse को अभी ही से भेज़ दोगा, तो मैं ऐसा गड़ता हूँ, भेज ही देता हूँ, ठीक है, तो मैं इसको students यहां से देखो, remove कर रहा हूँ, आप एक line ले ले लेना, और वहाँ चले जाएगा, 10 inverse जब pi by 4 के साथ जाएगा, what we will get, हमें क्या मिलेगा, yes 1 मिलेगा, 10 pi by 4 बनोट है, ठीक है, अब आगे आ जाते हैं, इसे आप solve कर लेते हैं students, simple चीज है, बस इतना हमें solve करना है, और solve करने का भी थोड़ा बहुत style दिया रहा है, देख लिना कैसे करना है, देखे, यह है न, कैसे करोगे, cross multiply, यानि x minus 1 into, इसको थोड़ा सा उदर shift करता हूँ, देखेगा, x minus 1 into x plus 2, यह हो गया, है न, यह इदर cross multiply, उदर जाके, x plus 1 into x minus 2, समझ में आ गया, नीचे whole upon my student, जो चीज आएगी न, x minus 2 into x plus 2, वो यहाँ भी आएगी whole upon में, तो cancel हो जाएगी, मैं लिखी नहीं रहा, लेकिन उससे पहले, यह चीज वहाँ multiply होगी, यह x minus 2 into x plus 2, यहाँ multiply होगा, और हम जानते है, x minus 2 into x plus 2 का मतलब हुआ, x square minus 4, क्योंकि a plus b, a minus b बनाएगे न, तो वहाँ multiply हो, कैसे दिखने लग जाएगे, minus की sign के साथ, यह भी a minus b, a plus b है, that is x square minus 1, और सामने क्या बच्चावाए, सामने बच्चावाए 1, any problem, समझ में आ रहे हैं आपको, multiply कर रहा हूँ, minus 1 का, जब x plus 2 से होगा, तो minus x minus 2 आ जाएगा, यहाँ पर students बचेगा, plus के साथ, x square, simple multiplication, x minus 2 minus 2 x, plus 1 into x, plus x minus 2, is equal to, यह कितना हो गया, देखिए, minus x square plus x square gets cancelled off, minus 4 minus minus plus, यानि कि यह plus 1 यहाँ minus 4, minus 4 plus 1 is minus 3, minus 3 1 से multiply होगा, minus 3, अब इसे solve कर लिजिए, देखिए, अब कुछ है करने लाएग, हाँ होगा, अच्छा, एक second मैं कुछ चीज देखना चाहता हूँ, मैंने कुछ mistake तो नहीं किया, नहीं नहीं, अभी नहीं किया, कोई mistake नहीं है, बस मुझे इसे solve करने है, ठीक है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं लिखूंगा यहाँ पर, कि जो भी चीज मुझे दी गई है, जैसे मुझे x square, x square मुझे जूडते वे दिख रहे हैं, minus 2x, minus 2x, plus 2x, cancel हो रहे हैं, minus x, plus x, फिर cancel हो रहे हैं, और minus 2, minus 2, add होंगे, तो यहाँ से x square, x square, तो 2x square बन जागा न, यह वाला और यह वाला, फिर minus 2 और वो minus 2, minus 4 हो जाएगा, is equal to सामने minus 3 बचा हो है, तो 2x square is equal to कितना हो जाएगा, 4 plus का हो हो जाएगा, plus 4 minus 3 is 1, तो यहाँ से आप this implies, x is equal to, plus minus of 1 by root 2, isn't it, यह आपका result हो गया, यह आपका result हो गया, समझ पार हो कि नहीं पार हो students, बस अब इसे थोड़ा साम देख लेते हैं, यह आपको दिख गया होगा, यह हमारा इसका proper solution है, इस तरह से, मैंने पुरी screen में आपको दिखा दिया, आपको दिख रहा होगा, ठीक है, थोड़ा छूटा दो नहीं हो रहा है, हाँ, बस यही बात है, जो है, तो students, यह हमारा second question था, इस concept कितने है, plus minus 1 by root 2, बस students, मैंने यही दो questions आपके साथ discuss किये हैं, अब इसके बाद जो मैं आपको चीज कराने जा रहा हूँ, बड़ी ही conceptual है, उसे आप जरूर समझेगा, उसमें class 11 का concept यूज होता है, मैं सोच रहा हूँ कि सारा concept जो यूज हो रहा है, वो आपको एक ही जगे ही पर करा दूँ, कहा हाँ जाकर class 11 की वीडियो देखेंगे, और फिर कैसे relate करेंगे, इसलिए मैं ही समझा दूँगा वो सारी बाते, ठीक है न, आप कूशिस करना उसे आप देखें, तब बहुत clarity रही और exercise फिर finish हो जाएगी, और important को ऐसे हैं, उन्हें ऐसा मत समझना, अंडरेस्टिमेट मत कर देना, चलिए students, अगर आपको ये lecture informative लगता है, तो please इन वीडियो lectures को अधर नेगरी student के साथ जरू share किया कीजिए, ठीक है न, और like भी किया कीजिए, अगर आपको ये वीडियो lecture informative लगता है, बीडियो सुनिक्टिम, आपको ये ने लिए ने लिए लुस्टिमें, कि अतलि ये ने लिए रिए लुटिमे, जिल दिने गुटभ़े लुटभवा, वेवा रेट देय।